तो दोस्तों आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन नंबर एट दिख रहा है। क्या कह रहा है क्वेश्चन, आइए देखते हैं। In a cyclic quadrilateral A B C D twice the measure of angle A is thrice the measure of angle C, find the measure of angle C. तो यहाँ पर एक क्वाड्रिलेटरल दिया है, ठीक है, वो कैसा है, साइक्लिक है। साइक्लिक मतलब क्या होता है, इनकी जो अपोजिट साइड्स है ये कैसी है, तो ये इनकी सम है 180। जैसे ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो angle A plus angle C कितना होता है, 180। तो angle A plus angle C कितना होता है, 180 होता है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में, ठीक है। अब हमको क्या बोला है, twice angle A is thrice angle C, ये बोला है, राइट। तो इसको हम करेंगे angle A is equal to three by two angle C, यानी एंगल ए कितना आ गया, 1.5 एंगल सी आ गया। अब ये जो वैल्यू है यहाँ पर पुट करेंगे तो ये क्या आएगा, एंगल ए की जगह पे 1.5 angle C plus angle C is equal to 180। तो ये कितना आ गया, 2.5 angle C is equal to 180। तो एंगल सी कितना आ गया बच्चों, तो वो आ गया 180 डिवाइडेड बाय 2.5। तो यहाँ पर कहेंगे one eight double zero divided by twenty five, तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव सेवन ज़ा वन सेवेंटी, वन सेवेंटी फाइव, तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव उड़ जाएगा, ठीक है, टू फिफ्टी। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर कितना पाँच हो रहेगा, पचास, तो ये आ गया सेवेंटी टू। तो एंगल सी कितना आता है, तो सेवेंटी टू डिग्री आता है। तो बी ऑप्शन को टिक करो और आगे बढ़ जाओ। ये आपका बी ऑप्शन सही है तो बी ऑप्शन पे टिक करो और आगे बढ़ जाओ।